हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? और अभी दोपहर का टाइम हो गया है और यहाँ पे देखिए बनीज खेल रहे हैं। अभी ये बहुत अच्छे से खाने लग गए हैं पत्तियाँ, कैबेज की पत्ती और धनिया पत्ती, और मस्ती भी करने लग गए हैं दो दिन से। और ये है हमारी चेरी और ब्लैक वाला है टीटू। कैसे नाम लगे इनके बताएगा। और थोड़ा इनको भी आ, खुला रखेंगे हम, क्योंकि बनीज़ को ना ज़्यादा पैक नहीं रखते हैं, अदरवाइज़ वो बीमार पड़ जाते हैं बहुत जल्दी। और मेरी वॉइस आपको थोड़ी ख़राब आ रही होगी क्योंकि ना मुझे कोल्ड हो गया है इस वजह से, तो प्लीज़ समझ लीजिएगा। और अभी देखिए कितनी मस्ती चालू हो जाएंगी इनकी। यहाँ पे मैंने वीडियो को फुल स्पीड दे दिया है, वरना लंबी हो जाती है वो वीडियो। और यहाँ पे देखिए aanshu ने क्ले के गणपति बनाए और इस तरह से देखिए कैसे लगे बताइएगा। और यहाँ पे देखिए aanshu दूध बिस्किट खा रहा है। और शाम का टाइम हो गया है, मेरे हस्बैंड आए थे और इन्होंने भी आपको हाय बोल दिया है। वो ना पाँच दस मिनट के लिए आए थे काम से, तो यही उनके काम में ही बिज़ी रहते हैं वो। और हम सोच रहे थे <clears throat> यहीं पे कि अभी रैबिट्स को रख ही लेते हैं, क्योंकि जिनसे हमने रैबिट्स लिए थे ना वो बोल रहे थे दो तीन दिन रख के देखो आप संभाल पाते हो कि नहीं। और aanshu भी, अभी aanshu का भी मन लग गया है ना रैबिट्स में, तो इसलिए हम अभी फाइनली डिसाइड कर लिया है कि रैबिट्स को भी हमारे पास में रखेंगे, क्योंकि कोई भी हम पेट्स लेते हैं ना उनकी अच्छे से केयर करना बहुत ज़रूरी होता है, है ना। तो इस वजह से तो यही है। और अभी नेक्स्ट मंथ हम सोच रहे हैं रैबिट्स के लिए खुली जाली बनवाने का, क्योंकि घर में तो नहीं बहुत मुश्किल है रैबिट्स को रखना इस वजह से। और अभी ठंड का मौसम भी आ रहा है तो उनको थोड़ा पैक ही चाहिए। और शाम को देखिए यहाँ पे मैं दिया लगा रही थी।
तो फ्रेंड्स अभी भगवान जी को दिया लगा दिया है और अभी ना
है उसके बाद में आंशु का स्टडी लूँगी फिर डिनर बनाऊँगी। इनको डांटो थोड़ा या आंशु को डांटो थोड़ा। बहुत बदमाश हो गया पता है? अभी मैं घुमा के लाई हूँ इसको फिर भी बोल रहा है मुझे घुमाने ले चल। अभी इस टाइम कहाँ ले चलूँ मैं? वहाँ पे देखिए। मम्मा हम्म, मुझे बस मीठा खाना है। हाँ? ब्रेड? क्यों? ब्रेड। ये देती हूँ ना मैं। ये मोहनथाल खा लो।
तो इसको ना मिठाई खाना है। इसको मोहन थाल की मिठाई बहुत अच्छी लगती है। ये ये मेरी भी फेवरेट है, बहुत ही अच्छी, इस बार बहुत ही यम्मी बनी थी।
गणपति बप्पा को इसका भोग भी चढ़ाऊँगा।
ओनली टू टू पीस लो, उसके बाद खाओ, क्योंकि ना ये झूठा कर देता है। देखो, हाय करो।
Hy guys
<laughs> आजकल है ना तबीयत थोड़ा दो तीन दिन से डाउन चल रही है, इस वजह से धीरे धीरे काम हो रहा है मेरा सब। तो वहाँ पे देख सकते हैं, बर्तन सारे नीचे डाल दे क्योंकि टोकरी चाहिए थी ना मुझे, इसलिए। और अभी बर्तन वॉश करने हैं, उसके बाद में आंशु का स्टडी लूँगी थोड़े टाइम, फिर फिर बाद में मिलती हूँ आप सबसे। हेलो करो,
हाय।
ठीक से बैठो। और यहाँ पे देखिए आंशु को थोड़ा कुछ खाने के लिए दे दिया था, उसके बाद में डिनर भी बना रही थी और साइड में काम भी पड़ा था, देख सकते हैं आप।
तो गाइस कपड़े पड़े हैं यहाँ पे, कपड़े फोल्ड करेंगे। और यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं।
यहाँ पे भी ना दिवाली को सब कपड़े वगैरह, ज्वेलरी वगैरह यूज़ में लेते हैं ना, ये सब इस तरह से मैसी हो गया है, इसको भी मुझे क्लीन करना है। ये काम मैं पेंडिंग पड़ा है बहुत दिनों से, इसको भी करना बाकी है। और अभी कपड़े की घड़ी कर लूँगी और साथ ही साथ डिनर भी बन रहा है। तो यही है, आज सोच रही हूँ मैं डिनर में क्या बनाऊँ। और ऊपर है ना ये मेरे बॉक्स बनाया था, उसमें डेली के कपड़े छोटे छोटे और नीचे मैं अंशु के बुक्स वगैरह रखती हूँ, तो यही रहता है इस वाले रैक में। क्योंकि मुझे एक कमेंट आया था कि वो वाले वो वाले रैक में क्या रखते हैं आप, और ये रैबिट्स को ना नीचे चींटियाँ आती हैं, अभी दो तीन दिन से पता नहीं चींटियाँ हो गई हैं तो इनकी जाली में घुस जाती है, तो इसलिए अभी इनकी जगह चेंज कर देती हूँ। और है ना अभी आजकल मौसम चेंज हो रहा है तो बारीक बारीक कीड़े भी आते हैं लाइट की वजह से, इस वजह से इनको ना ऊपर थोड़ा रख देती हूँ टेबल पे।
तो यहाँ पे कपड़ा है, ऊपर से ढक देती हूँ, क्योंकि लाइट की रोशनी होती है ना, वो जाली पे पड़ती है इनके, इसलिए। तो बहुत ही केयर करना पड़ता है, अगर हम कोई पेट ख़रीदे ना तो दस बार सोचना पड़ता है कि उनको हम केयर कर सकते हैं या नहीं। और आंशु ने देखिए इस तरह से डीआईवाई बॉक्स बनाया है। नेट पे देख के वो अभी कुछ भी बना लेता है। और ये देखिए टनल, यहाँ से ना रैबिट्स घुसने, घुसते हैं इधर से उधर। और ये देखिए बॉक्स खेलने का, और इसमें भी वो मस्ती करते हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने बाटी का आटा थोड़ा सा पिसा के लाई थी, क्योंकि ज़्यादा पिसाते ना तो क्योंकि कभी कभी बनाती हूँ मैं बाटी इसलिए। और यहाँ पे रोटियाँ पड़ी थी दोपहर की, इसको मैं फ्रिज में रख देती हूँ। फ्रिज में ना इस तरह से पैक करके रखते हैं तो नरम रहती रोटियाँ। तो चलो अभी फटाफट से बर्तन लगा लेती हूँ, then बाद में मिलती हूँ आप सभी से। और यहाँ पे देखिए मेरे पाउडर भी ख़त्म हो गए हैं, जैसे कि ये कस्तूरी हल्दी, संतरा की पाउडर, और ये ना ज़्यादातर सर्दी के दिनों में यूज़ आते हैं, तो ये भी मैं लाऊंगी जब भी मार्केट जाऊंगी तो। फ़िलहाल कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है तो ये भी ख़त्म हो गया है। और हैंकी वगैरह सब धो दिया था किचन के, और उसको भी फोल्ड करके रखती हूँ। तो इस तरह से रख दिया है। और घर में इतने छोटे छोटे काम होते हैं ना, सब तरफ ध्यान देना बहुत मुश्किल होता है। और अभी मैं चटनी बना रही हूँ, यहाँ पे मूंगफली ली मैंने, इसको मैं भून लेती हूँ। और हरी मिर्ची और लहसुन लिया है। तो चलो फिर अच्छे से भून लेते हैं मूंगफली को सबसे पहले। और थोड़ा सा पानी डालोगे ना मूंगफली में, थोड़ा सा छींटे डालोगे पानी के, तो बहुत ही अच्छे से इसके छिलके उतर जाते हैं और अच्छे से भून जाती है मूंगफली। और जब भी आप चटनी बनाते हो थोड़ी मोटी हरी मिर्ची लेनी चाहिए, इसकी बहुत टेस्टी बनती है। और यहाँ पे देखिए मैंने साइड में छिलके निकाल लिए हैं मूंगफली के। अब इसको भून लेंगे हरी मिर्ची और लहसुन को। और ये भी रेडी है, तो इसको हम पीस और इस चटनी को ना स्टोर करके भी रख सकते हैं फ्रिज में। तो यही है, इसको भी पीस लेते हैं। तो इसको पीस लेते हैं हम। और सबसे नीचे ना हम मूंगफली डालेंगे, क्योंकि कड़क होती है ना मूंगफली इसलिए। और ऊपर से हरी मिर्ची, लहसुन और थोड़ा सा नमक डालेंगे। और आप चाहे तो धनिया पत्ती भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा पानी डालना है, ज़्यादा पतला नहीं करना है हमको।
तो देखिए चटनी पीस के रेडी हो चुकी है। अभी हम एक पैन में है ना तेल गरम करेंगे। तेल थोड़ा सा डालना है क्योंकि ये चटनी ना ठंडी अच्छी लगती है, गरम नहीं करना है। और इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा जीरा, अक्खा जीरा डालना है। तेल गरम हो चुका है, अभी मैं जीरा डालूँगी। जीरा भी अच्छे से क्रैक होने के बाद गैस बंद कर देना है। आप चाहे तो कड़ी पत्ता डाल सकते हैं। और गैस को बंद करके ही डालना है चटनी, क्योंकि ये चटनी ना थोड़ी ठंडी ही अच्छी लगती है इसलिए। तो अभी इसको मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और आप इंजॉय कर सकते हो किसी भी पराठे के साथ, डोसे के साथ बहुत ही अच्छी लग। तो आज का मेरा व्लॉग कैसा लगा मुझे बताइएगा और जो भी न्यू है मेरे चैनल पे प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में और आगे देखिए रैबिट्स और आंशु की मस्ती, पूरा वीडियो वॉच करिएगा। तो चलो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए bye bye and take care.